देश के सस्वी प्रदान मंत्री माननी नरेद नर्मोधी जी का वारानसी लोकसवा 77 के इस कारकरता वैठक में बहुत बहुत वंदन, अभिननदन और स्वागत करता हूँ समानित मंच को पड़ाम करता हूँ और उत्तर प्रदेश सरकार के सस्वी मुक्त मंत्री माननी योगी आधित नाजी को आमंतित करता हूँ कि हम सब को आशिर वच्चन हम सब का मागदासन करें का सी के भारती जनता पार्टी के बहुत अस्तरिय कार करता हूँ के आज के स्विशेश सम्मेलन मैं अपना मार्ग दर्शन देने के लिए हाँ परपस्तित देश के सोस्वी प्रधान मंत्री आधनिय नरेंद्र मोदी जी भारती जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्स मानिय डॉक्टर महिंदनाथ पांडी जी प्रदेश के प्रभारी केंद्रिय मंत्री मानिय जेपी नटा जी मानिय विधायक गांड प्रदेश के अपाध्यक्स और लोगसभा के सयुजक्स ये लक्षमणाचारे जी और कासी के सभी बहुत अध्यक्स और सेक्टर प्रमुक्णड मैं सबसे पहले भारत माता के महान सपूत कासी को देश और दुनिया में एक नई पहचान दिलाने वाले देश के सवस्वी प्रदान मंत्री और कासी के सांसर्थ और कासी संसर्थ चेतर से पुना कासी के नागरिकों की भावनों को प्रतिनित्व प्रदान करने के लिए आज कासी में पधारे आदिने प्रदान मंत्री जी का हिरदे से आप सब की और से कासी वासियों की और से अविनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ कासी के अठारा सो उन्नीस बूत अथ्याट से दो सो चपीस सेक्टर पर्मुक और अन्य पलादिकारियों के आज के सम्मिलन में आदिने प्रदान मंत्री जी का मार्ग दर्शन चनाओ के पूर्व कासी के कारिकरताओं में एक नई उर्जा का संचार करने की दिश से हम सब के लिए द्यन्त महत्वकून है पूरादिस गौरवानित है आदिने प्रदान मंत्री जी के सुसी नित्रत पर पूरादिस गौरवानित है आदिने मोदी जी के सुसी नित्रत पर और कासी की तु कहना ही क्या है मैं आज की इस आउसर पर जब आदने प्रधान मंत्री जी स्वयम भूत अस्तर के कारिकरताओं के साथ नामंकन के पूर्व जब कासी के कोथवाल काल भहरोनाथ के दर्शन करने के लिए आदने प्रधान मंत्री जी जा रहे हैं तुमारे भूत अस्तर के इन कोथवालों को संबोधित करने और अपना योग्यमार्ग दर्शन प्रधान करने के लिए आप यहाँ पर पधारे हैं मैं भारत माता के इस महान नंदन का कासी की उनकी कासी में कासी को जो भावनात्मक तस दिया है प्रधान मंत्री जी ने कल कासी के द्वारा उमरतावा जन समदाए आप सब ने देखा होगा पूरी कासी किस रूप में आदिने प्रधान मंत्री जी के स्वागत और अविनंदन के लिए उमर पड़ी थी और आज यहाँ पर 1819 बूत के अध्यक सकंड और 226 सेक्टर पर्मो करने उपर की प्रधादिकारियों के इस बिसेश सम्मिलन में भारत माता के इस महानदन का वंदन और अविनंदन करते वे ने हिरदे से यहाँ पर आदिने प्रधान मंत्री जी को सादर आमंतित करता हों कि अपना योके मार्ग दरसन कासी के इन सभी कारिकरतनाओं को देने के खिर्पा करें आदिकार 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 आदि सबसे पहले आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई कल जो द्रश्य मैं देख रहा था उसमें मुझे आपके परिश्रम के आपके पसेने की महेंक आ रही थी डगर डगर मैं अउपव करता था कि काशी के मेरे कार करताओं ने इतनी भयंकर गर्मी में गर गर चाकर के सबसे आशिरवाद मांगे मैं भी बुद्ध का कार करता रहा हूं मुझे भी दिवारों पर पोस्टर लगाने का सोभागे मिला मुझे भी दिवारों पर जब दिया था तब तो हम गाओं में थे, स्कूल में थे और दिवारों पर दिया पेंट करना ये भी करने का मज़ा आता था तब राजनिती में नहीं थे कुछ समझ नहीं थे सब बच्चे करते थे, हम भी करते थे और आज इस मंज के माध्यम से मैं आपको और देश भड़के सभी नागरिकों को सभी कार्यकरताओं का आभार व्यक्त करता हूँ कल जिस प्रकार से बनारस के लोग अबाल गुरूत और वो आशिर्वात मैं नुभव करता था जैसे परिवार में अपना खुद का मुख्या वो आशिर्वात देता है जो अनुभव करते हैं मैं कल हर कासी वासी में वो अनुभव करता था ये देश भर के कार्यकरताओं के मेहनत है कि आज कश्मीर से कन्या कुमारी तक पासी गार से पोर मंदर तक देश में मुद्साह का माफोल है और देश में लोग खुद कह रहे हैं फिर एक बार फिर एक बार हमारे देश में इतने चुनाव हुए चुनाव होने के बार पोलिटिकल पंडितों को अपने माथा पच्ची करनी पड़ेगी कि आजाती के बाद इतने चुनावों में पुरो इंकम्मंसी वेव पहली बार देश देख रहा है जनता ने मन बना लिया है और इतिहाँ का मैं फिर कहता हूँ पहला मोका है कि इस तरह का चुनाव लड़ा जा रहा है जनता हमें जितना प्यार दे रही है उसके प्रति हमें हर पल आभार जबाना है ये बात मानने पड़ेगी कारिकरता का परिश्राम और प्रजा का फ्रेम ऐसा अदभूद संगम कल था और उसी में से तो एक ये दिव्यता की अनुवूती होती है मैं पुरा देश का चुणाओ देख रहा हूँ दोस्तो देड़ महिने से हिंदुस्तान के कौने कौने में जा रहा हूँ भारतिय जनता पार्टी का कार करता नरेंद्र मोदी, अमिच शा, योगी जी हम सब कार करता निमित है निमित चुनाओ देश की जनता लट रही है और देश की जनता पास साल के अनुभव के हधार पर अनेश, आशा, अपेक्षा, आकांशाय लेकर के हम से जुड गई है दोस्तो ये बहुत बड़ा सौभाग है पूरे देश के राजनीती चरित्र को बजल दिया है क्योंकि पहले सरकारे बनती थी लोग सरकारे बनाते थे लेकिन पास साल लोगों ने सरकार चैंती है ये भी देखा है जनता सरकार बनाती है बनाना जनता के हाथ है चलाना हमारी जिम्मेवारी है और हमने इमामदारी से उस जिम्मेवारी को निभाया है मैंने कभी ये बहाने बाजी नहीं की कि मैं तो प्रधानमंत्री हूँ अब पार्टी ने मेरे से समय नहीं मागना चाहिए पाथ साल में एक कारकरता के रूप में आप मेरे कारकरता है आप मेरे मालीख है आपको मैं कारकरता के नाते हिसाब देता हूँ पाथ साल में प्रधानमंत्री छोड़ दीजिए कारकरता के नाते नरेंद्र मोदी के नाते पार्टी ने मेरे से जितना समय माँगा जब माँगा जहां माँगा एक बार भी मैंने मना नहीं किया कारिय समीति में भी एक कार्ट करता की तरह पूरा समय बैठता हूँ पूरा समय मेरे भीतर के कारकरता को मैंने कभी मरने नहीं दिया और प्रधान मंत्री के रूप में मैं जिम्मेवारी निभा पा रहा हूँ इसका कारण मैं पी-म के नाते जो दाइत्व है उसमें सजग हूँ लेकिन एंपी के नाते जो जुम्मेवारी है उसमें भी इतना सजग हूँ और भाजपा के कारकरता के रूप में भी इतना ही एक बेलकुल जमीन के कारकरता के नाते कैसे काम करना चाहिए आप यह आपने मुझे सिखाया है आज पार्टी हमारी बड़ी है उसका कारण अकबारों ने हमें बड़ा नहीं बनाया है टीवी के स्क्रीन पर हम बड़े नहीं बने है हम बड़े परिवारों से नहीं आये है हम छोटे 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 कार करता है जैसे करशने के पास गुवाले हुआ करते थे हम वो गुवाले है जैसे राम जी के पास हनमान जी की पूरी वानर सेना थी जैसे चत्रपती सीवा जी के पास छोटे छोटे किसान थे, मालवे थे बैसे हमारी भारत मा के हम छोटे छोटे सिपाई और कृष्ण में गोवर्दन उठाने की ताकत नहीं होगी ऐसा मैं नहीं मानता हूँ वो अपनी तछली उंगली पर वो गोवर्दन उठा सकते थे लेकिन कृष्ण में हमें संगतन सास्त्र सिखाया है हर गवाले की लकडी का उसे सहारा चाहिए ये चुनाव भी मोदी नहीं ये छोटे छोटे गवाले अपने हाथ लगाया है ना इसके काहिए अड़ी से लिए एक एक वोट बहुत महत्वपूर होता है बहुत महत्वपूर होता है भार्पी ये जन्ता पार्टी के कारकरता के नाते आपकी कठिनाई बहुत है बनारस वालों की क्योंकि और जगा पे तो उनका जो उम्मीदवार होता है उनके साथ चलता है उनके साथ पर्चे बाड़ता है आप इतने कम नसीब है कि आपका उम्मीदवार फॉम बढ़ के भाग जाएगा लेकिन आपका उम्मीदवार इतना भागयवान है कि वो कहीं पर भी रहे यहां का कारकरता अपने भीतर खुद को उम्मीदवार मनता है देखिए इस चुनाव के दो पहलू है एक है कासी लोकसपा जीतना मेरे हिसाब से ये काम कल पुरा हो गया हो गया है ना एक काम अभी बाकी है एक काम अभी बाकी है वो है पोलिंग बूथ जीतना बनारत जीत गए पोलिंग बूथ जीतना है और एक भी पोलिंग बूथ भाजपा का जंडा जुकने नहीं देंगे मोधी कहता है मैं देश जुकने नहीं दूगा बूथ का कार करता कहेगा मैं बीजेपी का जंडा जुकने नहीं दूगा आज नामांकन के बाद नामांकन के बाद बनारत लोगसभा लड़ने के लिए कुछ नहीं करना है मोदी हारे जीते भूल जाओ मोदी का जो होगा वो गंगा मया देख लेगी लेकिन मेरा पोलिंग बुद का कार करता नहीं हारना चाहिए चुनाव जीत करके मुझे आनन नहीं होगा अगर एक भी पोलिंग बुद में मेरा कार करता हार गया और इसलिए अब आपकी इस परधा सिर्फ और सिर्फ एक ही बात पर कहंदरी तो नहीं चाहिए पोलिंग बुद जीतना है एक ही मंत्रा मेरा बुद सबसे मजबूद मेरा बुद मेरा बुद दूसरा हमें कुछ रेकॉर्ड तोड़ने मोदी मोदी सबसे ज़्यादा बौट से जीते या न जीते ये रेकॉर्ड का मुद्द है ये नहीं दुनिया पूझे गिने यार तुम तो प्रधान मंत्री हो तुम जीते के आये उसमे क्या है वो बेव मतलब है और मुझे भी उसमें इंटरेस नहीं है मुझे इंटरेस है लोगतंत्र जीतना चाहिए और लोगतंत्र जीतने का मतलब होता है अब तक अब तक बनारस में उत्तर फुरेश में जीतना फोलिंग हुआ है कोई उनसे कागण ले लिजे मुझे पहुचा दीजे एस पी जी ले लिजे पहुचा दीजे तैंक यू बेटा तैंक यू देखे लिए आप लोगों आप लोगों का प्यार है जो मुझे तातक देता है भाईयो भैनो रेकोर्ड क्या तोड़ना है मई मईने की 40 बिगली गर्मी में भी दुनिया को दिखा देना है कि मतदान के पूराने सारे रेकोर्ड हम तोड़ देंगे ये कर सकते हो क्या पूराने सारे रेकोर्ड तोड़ देंगे क्या मेरे मन की एक और इच्छा हमेशा रहती है मैं चाहता हूँ मैं नहीं कर पाया मैं गुजरात में भी नहीं कर पाया लेकिन आप मुझसे ज़्यादा बाहदूरे आप कर देंगे जो मैं नहीं कर पाया वो आप कर सकते है क्योंकि मेरा आपने भरोसा बहुत है मैं गुजराथ में हमेशा चाहता था कि पुरुषों की तुड़ना में महिलाओं का मतदान 5 प्रतिशत जादा होना चाहिए लेकिन मैं नहीं कर पाता था क्या हम बनारस में यह कर सकते हैं क्या ऐसे नहीं बेदीले पड़ जाओगे नहीं तलेगा इसका मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि माता मात्र शक्ती मुझे बहुत आशिरवाद देती है आज जो मेरी जिन्दगी है आज जो मेरी जिन्दगी है मैं हमेशा नुभो करता हूँ कल जो मैं रोड़ शो कर रहा था तो कहीं लोग मुझे डांट रहे थे कल रात को सोचल मीडिया में मुझे इतनी डांट पड़ी है समने राता हो दीजी रोड़ शो बन कर दीजिए आप अंदेरे में ऐसे अपके ले कैसे निकलते हो आपका सुरक्षा का मुद्दा है अभी स्री लंका में हुआ आपको परवा नहीं है आप अपने मालिक नहीं हो हम आपके मालिक है आपको ऐसे नहीं निकलना चाहिए मुझे बहुत दाथ पड़ी है कल बहुत दाथ पड़ी है लेकिन अगर मेवदी की कोई सुरक्षा करता है तो इस देश की करोडो माताए बेहने बेश शक्ती बनके मेरी सुरक्षा कवज बनाए मैं हरान हूँ देश के कोणे कोणे में माताए बेहने जिसको जो रास्ता सुच्ता है कोई पुजापाट कर रहा है कोई ब्रत कर रहा है कोई गर गर जा रहा है कोई बच्चे अपने बाहर है तो उनको टेली फोन करके बोलते है गर वापिस आओ वोट करके वापिस जाना यह माताए बेहने कर रही है क्या कासिम है ये चुनाव जितने हारने से लेना जाना नहीं दोस्ता मैं मानता हिंदुस्तान के लोगतंत्र की ताकत 21 वी सदी की ताकत हमारी माता ही बहने बनने वाली है हम ताई करेक हमारे पोलिंग बुथ में अगर 100 वोट फूरुष के पड़ते हैं तो 105 वोट महिलाओं के पड़ेंगे ये करेंगे क्या ये करेंगे क्या पक्ता करेंगे दूसरा आपके पोलिंग बुथ में जो पहली बार वोट करने वाले हैं जिनका जन्मा 21 सजी में हुआ है उन सबका अलग लिस्ट बनाओ बनाएंगे जो पहली बार लोगसभा में भोट देने वाला है उनका लिस्ट अलग बनाओ उन सबको इखटा करो को किसी भी दलका हो चिंदा मत करो देखे दलवाल सब भाद में किसी की दलका हो किसी का भी बिल्ला लगा के हुंता हो सबको बुलाओ और इलेक्शन कमिशन का खर्ट जादा अतान नहीं हो आना नहीं चाहिए कम से कम एक गुड का टुकड़ा इन सबके मुँ में रखे छोटा सा काम है उनका मुँ मिठा कीजिए उनको लगना चाहिए का वो 18 साल पूरे करके 21 सदी का वो निलायक होने जा रहा है बोट करने जा रहा है बड़ा सम्मान देना चाहिए उसके हाथ में फूर दीजिए सम्मान किजिए फूर बटशा किजिए उस पर इम्मदान के दिए करने के बाद नहीं कर रहा हूं है आने वाले 5-7 दिन महनत करके तारीच तै करो पहली बार बोट देने वाले बेटे बेटी उनका सम्मान उनका गव्रव वो बोट किसी को भी दे इसकी चर्चा मत किजिए बस तुम देश का भविशताय करो ये बताओ ये करेंगे करेंगे आप तीसरी बाद देखें लोग कंत्र एक फेस्टिवल होता है एक उमंग और उच्छा होता है हम दिवाली में फटा के फोरते हैं फुरी जरी चलाते हैं लेकिन किसी को नुक्षान हो कोई खड़ा है और पीशे जाकर क्यों तो बंग नहीं फोरते हैं नहीं फोरते हैं क्या नहीं फोरते हैं लोग तंत्र में भी हमारा कितना ही विरोजी क्यों नहों तीवी इंप्टरिव में हम तू तू में में करेंगे सब करेंगे अख़बार में करेंगे बाशन में करेंगे लेकिन दोस्ती भाई चारा ये लोगतंत्र की सही जीत है करेंगे कोई जगतंत्रा अफिसा जगणा कुछ नहीं होना चाहिए और एक बार आप करेंगे न और दल भी ऐसा करना सीख जाएगे हमारा दाईत्व है हमारा दाईत्व है यहाँ चुनाओं में सबसे बड़ा खत्रा क्या है सबसे बड़ा खत्रा क्या है अब देखिए ये मिडिया वालों को बनारस के चुनाओं में कोई इंट्रेस नहीं रहेगा उनका टीयार पी खतम हो गया यह वर्ड कप करते हैं न क्रिकेट का वर्ड कप भारत पाकितान के बिना कोई पैसे कमा ही नहीं सकता है यहाँ भी उनको बस मान लेंगे कल के बाद अब मोदी जीच गया और यह सबसे बड़ा नुच्छान करेगा हमें किस पार्टी से कौन उमिद्वार है यह है वो नहीं है फ्राना नहीं है दिखना नहीं है वो लंबा है वो काला है वो गोरा है वो टेड़ा है वो मेड़ा है क्रिपा करके ऐसी चर्चा मत करें हर उमिद्वार सम्मानिय है हर उमिद्वार आदरनिय है वो भी लोग तंत्र को मजबूत बनाने के लिए मैदान में आया है वो हमारा दुश्मन नहीं है ये करेंगे देखिए मैं जानता हूँ लोकल लेवल पर कभी कभी मुश्खिल हो जाता है लेकिन हमने करना चाहिए हमने हेकड़ी मारनी नहीं चाहिए हमी सब कुछ है भगवान ने सब ज्यान हमको ही दिया है वो उसमें जव है उनका हाल देश की जनता ने क्या कर दिया हेकड़ी मारने वालों का चार सो से चानीस हो गए हेकड़ी नहीं मारनी ये दोस्तों पूरी तरह सर चुका करके हाँ जोड़ करके नमन करके हमने नम्रता के साथ चुनाव लड़ता है आप अगर मोदी के सिपाई है हम जो टीवी में जगरा करते हैं या भाशन में जगरा करते हैं उससे प्रेणा मत लिए दोस्ती प्रेम ये राजनीती में बहुत जरूरी है जो दीरे दीरे खतन हो रही है हमें वो वाप्रिस लाना है भाई चारा प्रेम वाप्रिस लाना है कोई मोदी को कितनी भद्धी गाली दे आप जिंता मत करो भाई एक बार एक बार एक सज्जन जा रहे थे लोग बहुत गालिया दे रहे थे वो सुन रहे थे हाथ लंबा करकर के उसको दे रहे थे और वो अपना स्वस्तता से चले जा रहे थे तो कहीं पर पहुँचे तो लोगों ने उसे पूछा कि इतना सारा आपको गालिया दे रहे है न जाने क्या क्या कह रहे है चोर है लोटे रहा है यह है वो है आप फ्रो ऐसा चल रहे हो कुछ पर चिंता ही नहीं आपको आप पर कोई असरी नहीं है तो सज्जन ने कहा देखो भाई तुम बाजार में कुछ भी लेने जाओगे और लिये बिना आओगे तो तुमारे घर कुछ आएगा क्या आएगा क्या जिसको जो देना है देता रहे अगर मेरे जेब में जगाई नहीं है तो मैं कहा ले जाता हूँ मैं आपनी मस्ती से गुजरता हूँ आप भी जिसको जो गाली देनी है वो सारी मोधी के खाते में पोस्ट कर दो मोधी के खाते में पोस्ट कर दो और मैं गंदी से गंदी चीज से भी खातर बनाता हूँ खाद बना देता हूँ कितना ही गंदा तुड़ा कचड़ा हो मैं उसमें से खाद बनाता हूँ और उसी से कमल खिलाता हूँ मैं तो कभी हमारे साथियों को कहता हूँ मैं जब पार्टी काम करता था उस जनमाने में नया नया टिदी का जमाना शुरू हुआ था और राग को नव बजे प्राइम शो एक बहुत बड़ी चीज रहती थी और एक प्रकार से सभी तीवी चैनल वाले हंटर रखते थे शिकारी रखते थे हंटिंग करने के लिए तिन तिन चार चार गाड़िया आपके घर के बार खड़ी रहती थी और आपको उस फुडियों में उठा के ले जाने के लिए जगड़ा करते थे क्योंकि उस समय उनको ये नई दुनिया थी तीखी तेज तरा चर्चा करने वाले लोग चाहिए तीखा भूनने वाले चाहिए ताकि उनका शो चले तो ले जाते थे और कभी कभी मैं देखता था कि मैं जाता था तो कुछ लोग कजि मैं गाली गलोत नहीं करता था तो फिर दिवी वाले कहते थे ने मोडी जी आपको बुला के क्या करेंगे आपको कुछ गर्मी प्रादा ही नहीं करते हो आप गर्मी पादा ही नहीं करते हो हमें तो तू-तू-मेमे करने वाला चाहिए तो मुझे कभी कभी artificially एक दो डायलोग बोलने परते थे ओपोजिशन के लिए ताकि ज़रा उनकी गर्मी चले मुझे बुलाए मैं कहना ये चाहता हूँ कि देखिये इसका कोई उप्योग नहीं है तीसरी बात है कम से कम खर्च में हम तुनाव लड़ सकते हैं क्या देखिये मैं हमारी अमदाबादियों की पहचान है मैं अमदाबादि हूँ पका तो अमदाबादि जो होते हैं न वो सिंगल फ्यर्ड डबल जर्मी वाले होते हैं बिना खर्चा चुनाव लड़ा जा सकता है आप लड़ पाएंगे हम ये बता सकते हैं जी कम से कम खर्च से चुनाव लड़ा जा सकता है मैं तरीका बताता हूँ देखिये आपके पोलिंग गूट में मान दीजे एक हजार वोट है एक हजार वोट है मतलब डाइसो परिवार है डाइसो परिवार है डाइसो परिवार में आपके पास मान दीजे भूठ में 25 कार्यकरता है तो एक कार्यकरता के जिम में 10 परिवार उसके जिम में लगा दो और उसको बता दो कब तुम्हारा टीवी का खर्चा बन अकमार का खर्चा बन चाई का खर्चा बन नास्ते का खर्चा बन तो शुरू में तो चिलना आएगा निन करना क्या है आपको जो दस परिवार दिये है तो सुबे की चाय के समय एक परिवार में पहुँच जाईए नमस्ते जी कैसे है जी बेटा कहां रहता है तब्यत कैसी है मां दवाई वगर कहां लेती है बज़े जी बाते करिए और फिर वो कहेंगी चाय प्योगे हाँ हाँ जुरूर चाय प्योगे आपका खर्चा गया कि ने गया चाय का खर्चा बचा कि ने बचा फिर दूसरे गर जाईए महां बैठिये अरे कौनसा अकबार आता आपका अचा ये अचा अचा ये अकबार तुम बने पढ़ाने लाव पढ़ते हैं अखबार उनका पढ़ना फिर वो कहेंगे नास्ता कर ताइम हो गया आच्छा हमने सुना है आप तो भगबढ़िया नास्ता बनाती है भावी जी हो जाया आपको गरम हो जाया तो भावी जी नास्ता करा देगी अख़बार मुफ़त का इतने में पता चलेगा कि आप 10 बजे ताइम्स नाओ फे मोधी जी का इंट्रीव आने वाला है तो फिर उनके घर में तो अंग्रेजी चैनल चला पे नहीं वहाँ पहुंच जाए बैचिये सब के साथ अरे सुना है कुछ टिवी पे आने वाला है लाओ चालू करते हैं टिवी किसका उनका बिजली किसकी उनकी टाइम्स नाओ किसी गा तीसरे गा और हम क्या करेंगे देखेंगे और उसमें कुछ गलत बात आती है तो जोरों से बात करेंगे ताकि उनका ध्यान ना जाए और अच्छी बात आएगी अरे सुनो सुनो देखो क्या कह रहा है देखो बिला खरते चुराओ लड़ा जाएगा एक नहीं आपको मत्तान के दिन आने वाले जितने दिन बचे हैं बस उन दस परिवारों में चाय उन दस परिवारों में भोजन दस परिवारों में नास्ता दस परिवारों में अख़बार दस परिवारों का टीवी देखिये साथ आपका वजन भी दोग कोई नो बढ़ जाएगा अब फिरा अखरी दिन जाके कहेंगे कि माता जी ठीक है आप इतने साल जिसको गोड दिया दिया इस बार तो मेरे साथ चलो रहाँ देखे कमल का फुल एक बार को दबा के देखो कैसी सुगल आती है बेश महेक उठेगा अरे कमल के फुल को बटन दबाओ बेश महेक उठेगा कर सकते हैं कर सकते हैं बीना खर्चा चुना हो जाएगा फिर एलेक्शन कमिशन को लोड़ी पीज़े लिकालना पड़ेगा कि अगर आपने घर में भाज़ता वालों को बला के चाही पिलाई तो उसका भी खर्चा मोड़ी को देना पड़ेगा दूसरा इस अ फर्स्ट टाइम वोटर है आज हर कोई मुबाईल फोन उप्यों करता है अगर आप सही चीज नहीं पहुँचा होगे तो गंदी चीज पहुँच जाती है इसलिए नरेंद्र मोधी एप इसको आप डाउनलोड कीजिए दिन में दस बार देखिए किसी के भी गर जाते हैं न तो इसमें तीन चार अच्छी फिलमाई हो उसको दिखाईए नरेंद्र मोधी एप पर जो पॉजिटिव खबरे हैं जो फर्स टाइम बोटर है जिनका एक छोटा सम्मेलम पुलिंग भूद का करना है उन सब के मोबाईल में नरेंद्र मोधी एप होनी चाहिए और उनको कहना चाहिए एक पढ़िये आगे पहुँचाईए देश का फ़विश्यत आई किजिए भाईयो बैनो बनारस का चुनाल ऐसा होना चाहिए कि देश के पॉलिटिकल पंडितों को उस पर किताब लिखने का मन कर जाए एनालिसिस करने का मन कर जाए और इसलिए मैं आप से आगरा करूँगा आप कारिकरताव से मैं मिलने आया हूँ अगर आपकी इजाज़त हो तो बै अगर इस बीच में नहीं आया देश के अलगलग कौने में पांटी के लिए काम के लिए चला गया तो आपको मंजूर है आप सब नरेंद्र मोदी है आप सब नरेंद्र मोदी है हर भूद के आप PM कैंडिडिड है हर भूद के आप MP कैंडिडिड है भूद चिता के लाओगे और भूद हारोगे तो सबसे ज़्यादा दूख किसको होगा अगर भूद हार गए तो सबसे ज़्यादा दूख किसको होगा मुझे मुझे बनारत चितने का बजा नहीं आएगा अगर मेरा साथी बुद्ध हार जाता है भायो बैना मुझे पुली मुद्ध जितना है और स्री केश्ण ने जैसे गोवर्दन उठाया था आपी के प्रहत्न से हमें इसी कीश्विसदी भारतमा को नई उचाईयों पर ने जाना है और इसलिए मैं आप चागर करता हूँ कि आप एक कारकरता के रूप में आदर्च कारकरता के रूप में इस चुनाव जंद नहीं है ये चुनाव लोग तंत्र का उत्सव है ये लोग तंत्र का उत्सव है हमें किसी को पराजित करने में ताइम खराब नहीं करना है हमें जनता जनार्दन के दिल जितने में जिन्दिगी खपानी है हम दिल जितने के लिए निकले हैं दल तो अपने आप जीत जाएगा और इसलिए दिल जितना ये हमारा काम है कोई भी दिल ऐसा नहीं हो कि हमने कोशनिश न को और एक बार आपने दिल जीत लिया ना तो दल को जिताने के लिए वही काम कर देंगे दोस्तों और दल जितेगा देश जिताने के लिए दल कुर्शी पे मौच करने के लिए नहीं है पांच साल मैंने दिखाया है ये पुणान मंत्री पद एशो आराम के लिए नहीं होता है ये पुणान मंत्री पद माज मस्ती के लिए नहीं होता है ये पुणान मंत्री पद चाचा भतीजे, बहन भाई, बेटे बेटियों के लिए नहीं होता है ये एक सो तीस करोब लोकों के लिए ये शाधनास कली होता है ये तेपसिय होती है खुद को कपा खुद को खपाना पड़ता है कर्ण कर शरी का कर्ण कर ज़लाना पड़ता है जिल्दिगी की पलपल आहुत करने पड़ती हैं दोथो पास साल में मैंने करके दिखाया है और इसे दिए मैं कहता हूँ मैं काशी वाक्षवा से कहता हूँ देश के बीजी पी के कारकरता हूँ को भी कहता हूँ और मेरे कारकरता भाई वा आप तो भागिस आलिए बनारस के मेरे प्यारे भाईव भागिस आलिए मैंने बंगाल में पांठी के कारकरताओं को देखा है जब घर से निकलते हैं तो मां को कहके निकलते हैं और मैं सत्य घजना बताता हूँ मां को कहके निकलते हैं कायर करता खास करके मंगाल में और केरल में वो कहते हैं मां भाजपा का काम करने के लिए जा रहा हूँ अगर शान को जिन्दा लोटके ना आया तो मां कल से मेरे चोटे भाई को भेड़े ना मां में तूप पिस्टोल की सायान है बंगाल में हमारे कारकरता काम कर रहे हैं केरल में काम कर रहे हैं और क्रिवता इतनी है जब कभी हम गुलामी के कालखंड में कुछ सल्टनकों में देखते थे कि पब्लिक कोई खठा करकर के फिर उसको मारते थे कारते थे बंगाल में भाजपा के परिवार जनों को अगर बीजेपी के लिए काम करता है तो जनता देख सके ऐसे गाउं के पैड़ पर फांसी के लटका करके उसको टिंगाये रखते हैं और लोग देखते हैं डराते हैं फिर भी वो डरते नहीं है बनारस के लोगों को तो ऐसा कष्ट नहीं है जो कष्ट केरो और बंगाल के भाजपा के कारकरता जेल रहे हैं दोस्तों इसलिए मैं कहता है भीतर जरा भी कटूता नहीं बैर भाव नहीं हरे के दिन जितना है हमारा केंदर बिंदू मत दाता होना चाहिए हमारा केंदर बिंदू न मोडी होना चाहिए न प्रतिसफर्दी होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ मत दाता यही हमारे केंदर में होना चाहिए इसी इस बात को ले करके आप चलेंगे फिर एक बार जो जुस्से से प्यार से इस काम को आपने किया है मैं आपका आभारी हूँ पोलिंग बूट जीतना यह आपकी जिम्मेबारी है मेरा बूट मेरा बूट मेरा बूट मेरा बूट मेरा बूट हर हर महादे मेरा बूट बन्यवाद बानमंत्र जी आपने धर्म, संस्कृति और सिछा के राजानी कासी को पुनह अपनी कर्म हुँ के रूप में चोना हम सभी भारती जन्ता पाटी के कार करता हिर्रे से आपका आभार इवेक्ष करते हैं हर हर मा भारत माता की भारत माता की आप सभी प्रदादी कार करता सभी भाईयों बहनों को आज की बैटेक में पसिज रोने के लिए सब का बहुत बहुत आभार धन्यवाद आप सभी जैसा पुदानमंत्र जी ने लक्ष दिया है वो संदुरूप हम सब काम कर शंधान को आगे बढ़ाएंगे सब का दुनेबाएंगे